नियायकारी शनी दे महाराज शनी भक्तों को पूरा विश्वास है कि 83 लाग योनियों में मनुश्य योनि शेष्ट है इसलिए मनुश्य योनि को भोग विलास विलास्ता के लिए नहीं लगाना चाहिए शनी देव कर्मों का फल देने वाले हैं शनी साड़े साथी डईया अनेग रूपों में कर्मों का फल देते हैं मनुश्य कुछ वर्षों तक यात रखता है और बाद में इस्तिती समान्य होने पर उन्हीं भोगों में लिप्त हो जाता है और शनी देव को भूल जाता है शनी देव पूरे कल्यूग में जागरित है और हम मनुश्य अच्छे कर्मों को छोड़ कर कल्यूग के परकोव से अन्देव हो चुके हैं शनी देव अपने भक्तों पर साड़े साथी या डईया का भाना बना कर चिताते रहते हैं और अच्छा करम करने की प्रेणना देते हैं अगर हम वर्दमान में अच्छा करम करेंगे तो अच्छा ही फल मिलेगा अच्छे करम करके हम शनी देव को अपने अनुकूल कर सकते हैं क्योंकि कर्मों का नियाए या फल कल्यूग के जिस नियाले में होता है वा सवोच नियादीश शिरी शनिदे महाराज है और उनकी महीमा अनन्द है आप सतकरम करते हुए उनका समरण कर संसार की परतेग भव भांदा को पार कर सकते हैं और सुखो की अनन्द राशी में डोप सकते हैं शनिदे परबू आप सबका बला करे मैकसिमन से मैकसिमम इस वीडियो को शियर करें